Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप व्हाट्सएप एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, व्हाट्सएप चलाते हैं, तो व्हाट्सएप का एक बहुत ही कमाल का फीचर आया है जिसका नाम है whatsapp avatar। और आप इस अवतार को क्रिएट करके अपनी प्रोफाइल पिक्चर पे भी लगा सकते हैं, ताकि जब भी कोई आपकी प्रोफाइल पिक्चर व्हाट्सएप के ऊपर देखेगा तो उसे आपका वो अवतार दिखाई देगा और आप इसे एज ए स्टिकर किसी को सेंड भी कर सकते हैं। तो ये whatsapp avatar kya hai, इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे क्रिएट करना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन करने से पहले हमें प्ले स्टोर की एप्लीकेशन के अंदर जाना है। तो मैं प्ले स्टोर ओपन कर लेता हूं। तो प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है। सर्च करेंगे हम यहाँ पे व्हाट्सएप, व्हाट्सएप लिख के हमें सर्च करना है। और आपकी एप्लीकेशन अगर यहाँ पे अपडेट लिखा आ रहा है तो आपको अपडेट कर लेना है अपने एप्लीकेशन को। मैंने इसे अपडेट किया हुआ है इसलिए यहाँ पे ओपन लिखा आ रहा है। तो मैं यहाँ से अब इसे ओपन करूँगा। मैंने व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है यहाँ पे। अब आपको क्या करना है, जो आपको टॉप राइट कॉर्नर में थ्री डॉट्स दिखाई दे रही हैं, आपको इनके ऊपर क्लिक करना है। तो मैं इन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे आपको सबसे लास्ट में सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से ऑप्शंस आ जाएंगे, account, privacy, avatar, chat, notification, storage, data. ठीक है, तो आपको यहाँ पे थर्ड नंबर पे जो अवतार का ऑप्शन दिखाई दे रहा है जिसमें लिखा हुआ है create edit profile photo avatar, आपको अवतार वाले पे क्लिक करना है। तो उसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी जिसमें लिखा हुआ है say more with avatars now on WhatsApp, create your avatar. तो हमें क्रिएट your अवतार पर क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है say more avatar, say more with avatars now on WhatsApp, personalize your avatar appearance. ठीक है, share how you feel with avatar sticker, आप स्टिकर्स भी बना के सेंड कर सकते हैं। अब और जो set your avatar as your profile photo, जो आप अवतार बनाएंगे उसे आप अपनी प्रोफाइल फ़ोटो भी सेट कर सकते हैं। तो नीचे गेट स्टार्टेड पे हम क्लिक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आ रहा है choose a skin tone for your avatar. सबसे पहले आपको अपनी कलर, जो स्किन का कलर है वो सिलेक्ट करना है। काले हैं, गोरे हैं, सांवले हैं, जो भी हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक नॉर्मल सा कलर ले लेता हूँ, ये कलर मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद नीचे नेक्स्ट का जो ऑप्शन आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हेयर स्टाइल आप देख सकते हैं।
तो अगर आप बॉय हैं तो बॉय वाला ले सकते हैं, अगर आप गर्ल हैं तो गर्ल वाला अपीयरेंस आप ले सकते हैं, ठीक है। मैं बॉय हूँ तो इसलिए मैं बॉय वाला ले रहा हूँ अभी यहाँ पे। तो मैंने एक ये सिलेक्ट कर लिया हेयर स्टाइल। आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे बहुत सारे हेयर स्टाइल मिलेंगे आपको, ठीक है, आप चेकआउट कर सकते हैं जाके। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे हेयर कलर है, आप अपने बालों का कलर दे सकते हैं, जैसे मैं ब्लैक कर देता हूँ। यहाँ पे बहुत सारे कलर आपको नीचे दिखाई देंगे, तो आप जो चाहें वो कलर यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है आपकी आउटफिट। यहाँ पे बहुत सारी आउटफिट आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है, आप जो सी चाहें वो सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ये आउटफिट सिलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है, कर लिए है मैंने। तो यहाँ पे बहुत सारी आउटफिट हैं, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बॉडी आ गया, आपकी बॉडी कैसी है, फैटी है, पतले हैं, सब आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं किस तरह की आपका बॉडी स्ट्रक्चर है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। जैसे मैं ये वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, जो आप चाहें वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं जिस तरीके की आपकी बॉडी है। या मैं कोई और सिलेक्ट कर लेता हूँ, ये सिलेक्ट कर लिया मैंने, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपकी आई शेप है, ठीक है, आई की शेप कैसी है वो सिलेक्ट कर सकते हैं, आई का कलर, आई मेकअप, यहाँ पे आईब्रो, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं। आप यहाँ से जो चाहें वो सिलेक्ट करके सेट कर सकते हैं। आपका माउथ, नोज़ सब कुछ है यहाँ पे। जब आपका ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको ऊपर डन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है टॉप राइट में, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बोल रहा है any edit you made to your avatar will be saved, keep editing और सेव चेंजेस। अगर आप इसमें और कुछ एडिट करना चाहते हैं तो कीप एडिटिंग पे क्लिक करेंगे, हम नहीं करना चाहते तो हम सेव कर देंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे लिखा है your avatar is being updated, नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो ये आपका अवतार क्रिएट हो गया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे लिखा है browse stickers, create profile photo. और यहाँ पे अगर आपको इसमें कुछ एडिट करना है तो यहाँ पे पेंसिल का आइकन आपको दिया हुआ है फ़ोटो के साइड में, ठीक है। तो हमें एक प्रोफाइल फ़ोटो बनानी है तो क्रिएट प्रोफाइल फ़ोटो पे क्लिक करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे अवतार आ गए आपके जो आपने बनाया, इन्होंने स्टिकर्स फॉर्म में काफ़ी सारे यहाँ पे इनबिल्ट हैं, ये आप देख सकते हैं। तो इनमें से जौन सा आपको अच्छा लगे वो आप बना सकते हैं। जैसे मैंने ये पहले वाला ले लिया, नीचे बैक बैकग्राउंड दे रखा है तो आप इसका बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आप लगाना चाहें बैकग्राउंड वो आप यहाँ से सेट आउट कर सकते हैं। तो मैंने ये येलो वाला लगा लिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऊपर डन का ऑप्शन दिखाई देगा टॉप राइट में, आपको डन पे क्लिक करना है और ये आपकी प्रोफाइल फ़ोटो अपडेटेड हो गई। तो यहाँ पे बैक करके अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरी प्रोफाइल फ़ोटो चेंज हो गई जो मैंने अभी लगाई थी, ठीक है। अगर आपको इसमें और भी कुछ एडिट करना है तो फिर से आपको अवतार पे जाना है और यहाँ पे ये जो पेंसिल का आइकन आपको दे रखा है आपको इस पर क्लिक करना है।
और आप फिर से इस वाले ऑप्शंस पे आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप इसमें एडिट कर सकते हैं कुछ भी। तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया, आपको इसको कैसे एडिट करना है, कैसे यूज़ करना है।
तो फ्रेंड्स, अब आप सीख गए होंगे कि किस तरीके से आप अपने whatsapp avatar को क्रिएट कर सकते हैं और उसे अपनी प्रोफाइल पिक्चर पे भी लगा सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.